सतना जिले के सभापूरा थाना इलाके में युवक की मोत के बाद तनाओ के हालाद बन गए ग्रामिनों ने सभापूर थाना घेराओ कर प्रदर्शन चुरू कर दिया हालाद को काबू में रखने जीले के अन्य थानों से पुलिस बल भेश कर तेनाद करना पड़ा वेगत माहा सिरपूर थाना में हुए बावाल के बाद एक माहा के अंदर हुई जिले में यह एसी दूसरी वार्दा थे जब पुलिस कर्मी ही आरोपो के घेरे में है सभापूर थाना इलाके के ग्राम बरहा में रविवार की रात एक युवक का शोओ मिला था ब्रतकी शिनाक्त अतुल यादो नीवासी बर खेडा के रूप में हुई थी सुचनामलने पर पुलिस ने पंचनामा बनाने के बाद शोओ को पीम के लिए मर्चूरी में रखवा दिया था इधर जब यह ख़बर ग्रामिनों को मिली तो गाउं में असंतोष फेल गया परीजनों ने अतुल की मोत को कोई हाथसा नहीं बलकि हत्या करार देना शुरू कर दिया और परीजनों के साथ ग्रामिन ठाने के सामने आ जमा हुए और प्रदर्शन करने लगे सुमवार सुबस सभापूर थाने के सामने जमा हुए ग्रामिनों ने मार्ग पर च्रका ज्राम कर दिया उनका आरोप्ठा की अतुल की हत्या की गई है हाला तनापूर्ण होने पर मजगवा SDMH के धुर्वे SGOP नया गाउं अभिनाव चोक से मोके पर पहुचे और अन्य थानों का पूलिस बलभी मोके पर बुलाया गया गोरतलब है कि पिछले महीने सिहपूर थाना भवन के अंदर चोरी के एक संदेही की मोत थाना प्रभारी विक्रम पाठक की सर्विस पिष्टल से चली गोली से हो गई थी सिहपूर में जमकर बवाल हुआ था ग्रामिनों ने थाना घेरा था सतना से पंकश खुश्वा की रिपोर्ट कॉन गाली कॉन दे रहा है कॉन है कॉन है पुलिस में तो क्या है आपका क्या कहना है क्यूं का रच्ट करो और उसको नुक्री से सब्सक्राइब करो उसने 220 का काम किया उसको क्या मानना क्यों कारवाइब नहीं हो रहे है क्यूं का रवाइब पैसा दे के चला गया भई कर भाही है आपके सामने झाल